Hello everyone and welcome back. So let's begin the explanation. सबसे पहले हम दोनों भाई लियांग और काई को देखते हैं जो कि फाइनली फोटो स्टूडियो पहुंच ही जाते हैं। यहाँ पर लियांग बाहर शिन को देखता है तो शिन अभी काई का वेट कर रही थी और उसे पता लगा था कि काई यहाँ पर है तो वो कैसे पीछे छूट जाए। आखिर काई उसका जीपीएस जो है। वो कहता है कोई बात नहीं, काई से कह दूंगा कि तुम यहाँ पर खड़ी हो इसलिए वो जल्दी आ जाएगा। तभी शिन कहती है कि ऑल राइट, मैं वेट करूँगी। जब ये दोनों खड़े होते हैं तो यहाँ पर म्याओ म्याओ भी सामने से आ रही होती है और उसने बिल्कुल वाइट ड्रेस पहनी थी। यहाँ सामने दो हैंडसम लड़के भी खड़े थे, बिल्कुल वेडिंग वाला सीन चल रहा था। यहाँ पर एक फोटोग्राफर पूछ ही लेता है कि मैम आपका ग्रूम कौन है यहाँ पर। वो कहती है what groom, नहीं नहीं ऐसा कुछ भी नहीं है, यहाँ पर मेरा ग्रूम कोई नहीं है, मैं तो अपने पेरेंट्स के साथ अपनी फैमिली फ़ोटो करवाने आई थी, भी नहीं है। यहाँ पर दोनों के दोनों ब्लश करने लगते हैं कि चलो हमारी वाइफ मिल गई, पर दोनों को क्या पता था कि दोनों का क्रश एक ही लड़की पर है। काई फोटो में काफ़ी एरोगेंट तरीके से खड़ा था, इसकी वजह से एक भी शॉट ढंग का नहीं आता है। यहाँ पर फोटोग्राफर भी कहता है कि भाई ज़रा ढंग से खड़ा तो हो जा। इसके बाद लियांग उसे ज़ोर से पकड़ता है ना, फाइनली एक फ़ोटो अच्छी आई जाती है। इसके बाद काई कहता है तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मुझे हाथ लगाने की, फैमिलियर होने की कोशिश भी मत करो। इसके बाद काई वहाँ से चला जाता है। उसकी हम उसे रोकती हैं बट काई कहाँ रुकने वाला था। जब वो बाहर निकलता है तो वो शिन को उसी बेंच पर सोते हुए देखता है और कहता है कि हे भगवान, इस लड़की का क्या करूँ, ये मेरा पीछा कब छोड़ेगी। इसके बाद वो शिन को जगाता है और कहता है कि चलो मैं तुम्हें घर छोड़ दूँ। तो वो कहती है कि क्या तुम मुझे घर छोड़ोगे, तुम कितने स्वीट हो यार। तभी वो कहता है कि हाँ मैं स्वीट ही हूँ, अब चलो चलते हैं। उसको उसके घर के बाहर छोड़ देता है। तभी वो यहाँ पर शिन को बताता है कि वो दरअसल उसे लाइक नहीं कर सकता। इसकी एक वजह ये है कि देखो अब हम सब एक फैमिली हो गए हैं, मेरी मॉम ने लियांग के डैड से शादी कर ली है, अब मैं मानूँ ना मानूँ लेकिन लियांग मेरा भाई है और उसके वजह से अगर मैं देखूँ तुम लियांग की कज़िन हो एंड ये सब मिलाकर तुम मेरी भी कज़िन हुई, मतलब तुम मेरी बहन हो, तो ये सपने देखना छोड़ ही दो कि तुम मेरी गर्लफ्रेंड वाइफ ऐसा कुछ बन सकती हो एट the future, ऐसा कुछ भी नहीं हो सकता। तभी इसके बाद शिन का मुंह देखने लायक था, उसका रोना स्टार्ट हो जाता है और कहती है कि बहन, गर्लफ्रेंड से सीधी बहन, मैं सिस्टर नहीं हूँ, मुझे सिस्टर बोलना बंद करो। तो ये कहता है कि सच्चाई कोई नहीं बदल सकता, तुम मेरी कज़न हो एंड हमेशा ही रहोगी यार। इसके बाद शिन रोते हुए वहाँ से चली जाती है बट काई उसे रोकता भी नहीं है। इसके बाद काई को शिन की चिंता तो होती है। रास्ते में जाकर वो मियामा को कॉल करता है और कहता है कि देखो अगर तुम्हें शिन कॉल करे तो ज़रा उसे कंसोल करने की कोशिश करना। तभी यहाँ पर मियामा कहती है तुमने फिर उसके साथ कुछ गलत किया, तुमने फिर उसे परेशान किया। तभी यहाँ पर काई कहता है अरे यार मैं कभी कुछ नहीं करता, सब कुछ अपने आप हो जाता है। यहाँ पर शिन जब म्याओ म्याओ के घर पर पहुंचती है तो यहाँ पर म्याओ म्याओ उसकी छोटी बहन रिमोट को लेकर लड़ रहे थे। उसकी छोटी बहन को कार्टून देखने नहीं दे रही थी। फिर वो कहती है मैं तुम्हारी छोटी सिस्टर हूँ ना, तुम्हें बात समझनी चाहिए। तब यहाँ पर शिन सिस्टर वाली बात सुनकर जोर जोर से रोने लगती है और कहती है कि सिस्टर, मुझे किसी की सिस्टर नहीं बनना। इसके बाद उसका घर के अंदर रोना स्टार्ट हो जाता है। तभी म्याओ म्याओ उसे रोकती है और कहती है कि कोई बात नहीं, तुम्हें किसकी सिस्टर नहीं बनाएंगे, बट हुआ क्या यार, बात तो बताओ। पर शिन को तो सिस्टर नाम से ही नफरत हो गई थी और कहती है कि प्लीज़ सिस्टर वाला नाम मेरे सामने मत लो। तभी रात में शिन उन्हीं के घर पर स्टे करती है एंड उन्हीं के साथ खाना खाती है। तभी म्याओ म्याओ के डैड अपने पर्सनल एक्सपीरियंस से बताते हैं कि वो भी पहले किसी लड़की को पसंद करते थे, काफ़ी धोखा खा चुके हैं, पर काफ़ी स्ट्रगल के बाद उन्हें उनका प्यार मिला था। दरअसल ये स्टोरी उनकी पहली पिछली गर्लफ्रेंड की होगी। ये सब जब यहाँ पर म्याओ म्याओ की मॉम सुनती हैं तो वो काफ़ी ज़्यादा गुस्सा हो जाती हैं और कहती हैं कि तुम्हारा पहले भी अफेयर था, मतलब मुझसे शादी करने से पहले। तो उसके डैड कहते हैं कि I am sorry babe, मैंने एक गलती से बोल दिया, ऐसा कुछ भी नहीं था। यहाँ पर इन दोनों के दिमाग घूमते हैं। तभी शिन कहती है कि हाँ, वो ऐसे जल्दी गिव अप नहीं करेगी, वो काफ़ी कूल है एंड हमेशा रहेगी। तभी म्याओ म्याओ भी लियांग के बारे में सोचती है और कहती है कि I hope वो उस सीनियर यूए को पसंद ना करता हो। म्याओ म्याओ जब रास्ते में जा रही होती तभी वो लियांग और यूए को एक साथ देख लेती है। इसके बाद क्या था, उसको सारी चीज़ें रिमाइंड होने लगती हैं कि वो फ्लावर भी लियांग यूए के लिए लाया था, उसे मेरी कोई भी चिंता नहीं है और वो शायद यूए को बहुत ज़्यादा पसंद करता है। जब उसे ठंड लग रही थी तो उसने उसको अपनी जैकेट भी दी थी, आज उसकी इतनी हेल्प कर रहा है। मतलब मुझे लगता है कि मुझे अपनी इमेजिनेशन के वर्ल्ड से बाहर आ जाना चाहिए, मेरा लियांग के साथ कुछ भी नहीं हो सकता, that's all now, अब मैं इसके बारे में कभी भी नहीं सोचूंगी। लेकिन घर जाकर उसका रोना स्टार्ट हो जाता है। इसके बाद वो कुछ भी नहीं खाती और उसकी मॉम कहती है क्या हुआ, तो वो कहती है कि मुझे बस पेट दर्द हो रहा है और ऐसा कुछ भी नहीं है। पर उसका चेहरा सब कुछ बता रहा था कि बेचारी बहुत ही ज़्यादा परेशान है। पर लियांग की बात करें तो दरअसल वो यूए को हॉस्पिटल छोड़ने आया था और उसका जो बेस्ट फ्रेंड चैंग है उसका क्रश तो है ही यूए पे। इसके बाद वो चैंग को कॉल लगाता है और कहता है कि भाई आ जा हॉस्पिटल, नहीं तो बंदी तेरे हाथ से गई। इसके बाद चैंग भी भाग कर यूए के पास आ जाता है। इसके बाद उसका ख्याल रखता है और उसे पटाने की पूरी कोशिश करता है। काई का अपने पेरेंट्स से वापस से झगड़ा हो जाता है because वो उससे सब कुछ explain करने की बात कर रहे थे, because Sen काफ़ी ज़्यादा उदास थी कल से और उन्हें लगता है कि काई ने ही ऐसा कुछ किया। तभी काई कहता है कि मैंने कुछ भी नहीं किया, तो मुझे सारे के सारे ब्लेम करना बंद करो। और जब लियांग बीच फाइट में इंटर कर जाता है तो काई का पारा बढ़ जाता है और वो घर से निकल जाता है। यहाँ पर जब लियांग उससे बात करता है तो वो कहता है कि प्लीज़ मेरे मामले में पढ़ने की कोशिश भी मत करो, I hate you और मैं हमेशा तुमसे नफरत करूँगा। इसके बाद वो ना चाहते हुए भी शिन के घर के बाहर पहुँच जाता है। यहाँ पर शिन की ग्रैंड माँ उसे हेलो बोलते हैं और कहती हैं कि तुम काफ़ी दिनों बाद दिखे हो, तुम शिन से मिलने आए हो। तभी वो कहता है कि नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं हो, बस यहाँ पर घूम रहा था। तभी शिन बाहर आती है और कहती है कि काई तो तुम मेरा वेट कर रहे थे। तभी वो कहता है कि सपने देखना छोड़ दो। तभी वो कहती है कि हाँ, सपने ही देख रही हूँ मैं तब से, कितने साल हो गए, बट तुम्हारा तो ध्यान मुझ पर नहीं गया, मैं तुम्हें अभी भी लाइक करती हूँ और हमेशा करती रहूँगी।
तुम ऐसा मत सोचना मैं तुम्हारा पीछा इतनी जल्दी छोड़ दूंगी, देख लेना तुम मुझे लाइक तो कर कर ही रहोगे। इसका तो कहता है कि ठीक है भगवान, तुम्हें जो करना है करो। उसके बाद शिन उसके ऊपर वॉल लगा देती है और उसके बाद उसे गीला करने लगती है। इसके बाद इन दोनों को ही अपने बचपन के दिन याद आ जाते हैं जब ये दोनों एक साथ खेला करते थे, काई के डैड जिंदा थे। इसके बाद ये दोनों काफ़ी अच्छा टाइम स्पेंड करते हैं और इसके बाद काई भी चुप नहीं रहता, वो भी उसे भिगाने में लग जाता है और ये दोनों बिल्कुल बच्चों की तरह खेलना स्टार्ट करते हैं। शिन ने भी काफ़ी टाइम बाद काई के साथ इतने हैप्पी मोमेंट को स्पेंड किए थे तो वो भी काफ़ी ज़्यादा खुश थी। मैं जब फोटो स्टूडियो जाती है तो यहाँ पर उसे चैंग दिखता है। तभी चैंग उसे बताता है कि मैं अभी यूए के साथ बिजी हूँ, तो तुम यहाँ पर क्या कर रही हो। तभी वो कहती है कि यूए, आप यूए को पसंद करते हैं। तो ये वो सब कुछ बातें explain कर देता है एंड सारी मिसअंडरस्टैंडिंग क्लियर कर देता है कि मैं तो यूए को पसंद करता हूँ, लियांग मेरी हेल्प कर रहा है, आखिर वो मेरा बेस्ट फ्रेंड है, अगर बेस्ट फ्रेंड ही एक बंदे की हेल्प नहीं करेगा उसकी बंदी पटाने में तो कौन करेगा, तुम समझ सकती हो ना, मेरा लियांग ऐसा ही है। म्याओ म्याओ एकदम खुश होकर लाइट हाउस की तरफ भागती है क्योंकि उसे पता है कि लियांग उसे वही मिलेगा। यहाँ पर लियांग पंचिंग बैग से अपनी एक्सरसाइज कर रहा होता है, तभी म्याओ म्याओ उसे देखती है और उसे बुलाती है। इसके बाद ये दोनों फेस्टिवल एक साथ सेलिब्रेट करते हैं और म्याओ म्याओ आज काफ़ी ज़्यादा खुश थी क्योंकि सारी मिसअंडरस्टैंडिंग अब हवा हो चुकी थी और उसे पता था कि अब उसके और लियांग के बीच में घंटा ही कोई आ सकता है। आफ्टर that सारे आर्किटेक्चर के स्टूडेंट एक ट्रिप पर जाते हैं। यहाँ पर आई एक सीट खाली रखे हुए था ताकि म्याओ म्याओ वहाँ पर आराम से आकर बैठ जाए, पर म्याओ म्याओ तो उसे ज़रा ही भाव नहीं देती। इसके बाद वो जाकर बैठ जाती है। यहाँ पर लियांग भाई साहब भी उनके साथ ही बैठ जाते हैं। तभी काई उन्हें घूर घूर कर देख रहा था और कहता है कि मैंने इतने टाइम से इस सीट को बचा कर रखा, मेरी कोई कदर ही नहीं है, और ये दोनों बाहर पीछे की सीट पर घुसे जा रहे हैं। जब म्याओ म्याओ बस से बाहर निकलती तो उसकी प्रोफेसर उससे दोबारा कहते हैं कि बताओ तुम मेजर कब चेंज कर रही हो अपना, आर्किटेक्चर से फैशन डिज़ाइनिंग कब आ रही हो। तो ये कहती है कि मुझे थोड़ा और टाइम चाहिए। और इसके बाद ये सब लियांग भी सुन लेता है और उसे लगता है कि अगर इसे मेजर चेंज करना था तो इसने आर्किटेक्चर क्यों लिया यार। म्याओ म्याओ का कैमरा ढंग से काम नहीं कर रहा था। इसके बाद उसे फ़ोटो खींचने में दिक्कत आती है। इसके बाद वो शिन को कॉल करती, तभी शिन कहती है कि किसी से अपना कैमरा ठीक करवाने की कोशिश तो करो। इसके बाद तो जब वो अपना कैमरा सही करने के लिए स्पॉट ढूंढती है तो गलती से काई की काफ़ी अच्छी अच्छी फ़ोटो खींच लेती है। टाइम पर उसका कैमरा काफ़ी अच्छे से काम भी कर रहा था। जब वो लियांग के साथ घूम रही थी तब लियांग उसका कैमरा चेक करता है कि आखिर इसमें क्या खराबी है, तब और उसमें काई की फ़ोटो दिखता है तो कहता है कि तुम्हारा कैमरा एकदम सही है और इसमें कोई भी दिक्कत नहीं है, तो मेरे पास आज से कैमरा लेकर आना भी मत। तभी म्याओ म्याओ कहती है कि इन्हें बार बार शौक क्यों लगते हैं, मैंने ऐसा क्या कर दिया और इतनी जल्दी गुस्सा होने की ज़रूरत क्या थी, ये तो अच्छा इंसान बन रहा था। पर यहाँ पर लियांग जल जल कर खाक जो हो रहा था, उसे काफ़ी ज़्यादा गुस्सा आता है कि काई का तो बस खेल ही ख़त्म कर दो, पर ऐसे कैसे, काई थोड़ी कोई आम चीज़ है। फॉर that ये सभी अपने दिन की थकान दूर करने के लिए रात में सो ही जाते हैं। जब म्याओ की अचानक से आँख खुलती है तो बाहर निकलती है। इसके बाद वो लियांग को देखकर डर जाती है। यहाँ पर लियांग भी किसी को ढूंढ रहा होता है। दरअसल बाहर किसी की आवाज़ आ रही थी जो कि किसी को ढूंढ रहे थे। यहाँ पर जब वो सभी आगे जाते हैं तो काई भी <laughs> वहीं पर आ जाता है और कहता है कि तुम दोनों ने तो मुझे डरा ही दिया। काई काफ़ी ज़्यादा डर रहा था because आवाज़ें उसे भी आ रही थी। इसके बाद ये तीनों डरते हुए वहाँ से चलने लगते हैं। तभी वो कहते हैं कि म्याओ म्याओ तुम यहीं पर रुको।
म्याओ कहती है कि मैं तो यहाँ पर और डरूंगी ना, मुझे भी साथ ले चलो। उसके बाद दोनों कहते हैं कि हाँ भाई तुम रुकोगी तो नहीं, चलो अब। जब ये बढ़ते हैं तो यहाँ पर आवाज़ें बढ़ती ही जाती हैं और इनका डर भी बढ़ता जाता है। यहाँ पर काई तो बहुत ही ज़्यादा डर रहा था, तो कहता है कि सच में यहाँ पर भूत तो नहीं है। तभी लियांग कहता है कि पागल मत बनो। इसके बाद ये दोनों इतने ज़्यादा डर जाते हैं कि दूसरे का हाथ अच्छे टाइट से पकड़ लेते हैं। लेकिन यहाँ पर कोई और नहीं, एक बूढ़ी सी ग्रांडमा निकलती है और वो किसी ब्रो युवान को ढूंढ रही थी, मतलब वो उनका बेटा है। इसके बाद जब वो काई को देखती हैं और कहती हैं कि युवान क्या तुम यही हो? यहाँ पर काई कहता है कौन युवान, मैं युवान नहीं हूँ, मैं काई हूँ। जब लियांग और काई दूसरे को देखते हैं तो ये दूसरे का हाथ छोड़ देते हैं और कहते हैं कि ओ my God ये हम क्या कर रहे थे। तो ग्रैंडमा तो उस रात के बाद काई से एकदम चिपक ही जाती हैं और उन्हें लगता है कि ये मेरा बेटा युवान है। ग्रैंडमा की बात करें तो उन्हें भूलने की आदत है और हमें बता दें तो उनका बेटा युवान दरअसल मिलिट्री में एक ऑफिसर था और इसके बाद एक वॉर के चलते बेटी की डेथ हो गई। इसके बाद वो इस सदमे से कभी बाहर नहीं आ पाई और जब भी उनके जैसे एक आध लड़की को देखती हैं तो उसे अपना युवान समझ लेती हैं और आज वो काई को समझ रही हैं। इसके बाद काई क्या कुछ भी नहीं कर पाता, वो ग्रैंड माँ उससे चिपकी रहती हैं और काई की काफ़ी ज़्यादा देखभाल भी करते हैं because काई उनके बेटे जैसा जो हो गया था। यहाँ पर जो म्याओ म्याओ को देखती हैं तो कहती हैं कि युवान मतलब काई, मैंने तुम्हारे लिए तुम्हारी वाइफ भी ढूंढ ली। इसके बाद वो म्याओ म्याओ को उसकी वाइफ बना देती हैं और कहती हैं कि तुम दोनों की जोड़ी बहुत अच्छी लगेगी because ये लड़की मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है। यहाँ पर काई तो खुशी के मारे फूले नहीं समा रहा था और कहता है कि ग्रैंड माँ की क्या चॉइस है और कहता है कि हाँ आपकी चॉइस काफ़ी अच्छी है। जो प्रोफेसर हैं वो ग्रैंड माँ से एम्ब्रॉयडिंग सीखना चाहती थी बट ग्रैंड माँ तो सिर्फ काई से चिपकी हुई थी। यहाँ पर वो ग्रैंड माँ से कहती हैं कि प्लीज़ आप मुझे एम्ब्रॉयडिंग सिखा दीजिए। तो ये कहती हैं कि तुम्हारा दिमाग ख़राब है, मैं अपने युवान के साथ बिजी हूँ और तुम्हें एम्ब्रॉयडिंग सीखनी है, तुम दरअसल यहाँ से जाओ, मुझे अपने काई के साथ टाइम स्पेंड करने दो। तभी प्रोफेसर म्याओ म्याओ की हेल्प लेती हैं because वो म्याओ म्याओ को युवान की वाइफ जो समझ चुकी थी। इसके बाद म्याओ म्याओ उनसे हेल्प मांगती है कि क्या वो उसे एम्ब्रॉयडिंग सिखाएंगी। तो ये कहती है कि अगर तुम्हें सीखना है तो मैं तुम्हें ज़रूर सिखाऊंगी। इसके साथ साथ प्रोफेसर भी वो सीखना स्टार्ट कर देती हैं और उनकी विशेष पूरी हो रही थी। इसके बाद ये सभी एक साथ खाना बनाते हैं, लेकिन ग्रैंड माँ कहाँ बेचारे काई का पीछा छोड़ने वाली थी। इसके बाद वो काई के साथ आकर बैठ जाती हैं और काई को म्याओ के साथ बैठने का मौका नहीं मिलता, बट लियांग को पक्का मिल रहा था। काई, लियांग और म्याओ म्याओ दरअसल एक प्रोजेक्ट बनाते हैं। ये सभी मिलकर उन्हीं ग्रैंडमा को एक प्रोजेक्ट गिफ्ट करते हैं जिसमें उन्होंने वही वाला सारा विलेज बनाया हुआ था। इसके बाद काई भी उनके बेटे की तरह ड्रेसअप होकर आता है और उन्हें बताता है कि ये विलेज दरअसल हमने आपके लिए बनाया है। ग्रैंडमा हमेशा इस विलेज को याद करती थी because इसमें उनकी बेटी की जान बसी हुई थी और मतलब वो साथ यहाँ पर आ करती थी। इसके बाद वो अपने घर से भागकर यहाँ पर आ जाया करती थी। इसके बाद काई उन्हें समझाता है कि प्लीज़ आगे से यहाँ पर मत आइएगा, ये गिफ्ट हमारी तरफ से ले लीजिए, जब भी आपको इस विलेज की याद आए तो इसकी तरफ देख लीजिएगा एंड शायद आपकी जो विशेष हैं वो फुलफिल हो जाएं। इसके बाद ग्रैंडमा काफ़ी ज़्यादा इमोशनल हो जाती हैं एंड काई को thank you बोलती हैं। बट फाइनली आती है और उसे कहती है कि वो अपना मेजर चेंज कर रही है, तो आज से आर्किटेक्चर एंड आपको गुड बाय। शायद वो दोनों अब शायद क्लास में कभी नहीं मिलेंगे। यहाँ पर जब काई ये सब सुनता है तो वो सोचता है कि अरे ये कब हुआ।
मियाओ मियाओ अपने मेजर चेंज करने के लिए प्रोफेसर के पास जाती है और कहती है कि वो पक्का श्योर है एंड वो इसे चेंज करना ही चाहती है। तभी प्रोफेसर भी उसके डिसीजन की रिस्पेक्ट करते हुए उसे उसका मेजर चेंज करने के लिए अप्रिशिएट करते हैं और कहते हैं कि I hope तुम सक्सेस हो। इसके बाद काई उस पर गुस्सा होता है और उसे कॉल लगाता है और कहता है तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मेजर चेंज करने की, तुम्हें पता भी है बाद में कितना दिक्कत हो सकती है, तुम्हारा एक साल बर्बाद हो जाएगा, तुम्हें दोबारा एक और साल मेहनत करनी होगी। तभी वो कहती है कि I am all right, मैं सब कर लूँगी। और कहता है तुम्हें पता भी है तुम्हें उसमें क्या क्या पढ़ना होगा, क्या गोलमाल होगा उस फैशन डिज़ाइनिंग में एट ऑल। तो वो कहती है कि तुम इसके बारे में चिंता करना बंद कर दो, तुम तो अब खुश होगे ना because तुम्हें अब कोई अनॉय करने वाला नहीं रहेगा। बट काई को तो इस पर गुस्सा आ रहा था because उसकी मियाँ मियाँ उससे दूर जा रही थी। इसके बाद काई उसे मिलने के लिए आता है और कहता है क्या तुम मेरे साथ मूवी देखने चलोगी? तभी वो कहती है कि वो बहुत ही ज़्यादा बिजी है और वो कहीं नहीं जाने वाली। इसके बाद काई उसे काफ़ी मनाता है बट वो मानती नहीं है। यहीं पे जब शेन मियाओ को ढूंढते हुए आती है तो उसे टेबल पर रखी हुई टिकट मिलती है और कहती है कि ये काई यहाँ पर छोड़ कर गया है, मैंने तो मना कर दिया, शायद तुम्हें जाना चाहिए। तभी शेन कहती है कि छोड़ो, मैं उसका पीछा करते करते थक गई हूँ, बट अगर काई जा रहा है तो मैं भी जा सकती हूँ। इसके बाद उसकी भी दिमाग की लाइट जलती है और वो दोनों मूवी देखने पहुँच जाते हैं। यहाँ शेन काई के साथ तो नहीं जाती बट वो यूए उस सीनियर के साथ ज़रूर जाती है।